Welcome friends in Healths Rainbow. दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे pulmonary function test के बारे में डिटेल में। सबसे पहले हम बात करते हैं कि pulmonary function test क्यों किया जाता है, इसकी क्या ज़रूरत होती है। तो इसका इस्तेमाल होता है ये देखने के लिए किया जाता है कि आपके फेफड़े कितनी अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं, या फिर मतलब आपको फेफड़ों से संबंधित कुछ दूसरी अन्य समस्याएं तो नहीं है, जैसे कि आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, या फिर आपको जो फेफड़ों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है, आपको सांस वगैरह सही से नहीं जा रही है, या फिर आपको जो हार्ट संबंधित समस्याएं हैं, या हाल में ही आपकी किसी प्रकार सर्जरी हुई है जिससे आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, या फिर उसके अलावा पुरानी फेफड़ों की बीमारियां जैसे कि अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, या दूसरी अन्य प्रॉब्लम से कंडीशन पता करने के लिए, या फिर आपको जो है फेफड़ों में किसी प्रकार का ट्यूमर है, सूजन है, या आपको टीबी है, लंग्स कैंसर है, उस कंडीशन में सांस का लेवल पता करने के लिए आपका pulmonary function test किया जाता है। उसके अलावा भी कुछ और बीमारियां होती हैं, जैसे सार्काइडोसिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें क्या होता है कि आपके लंग्स में क्या होता है, सूजन हो जाती है या गांठ बन जाती है, तो उस कंडीशन में भी ये टेस्ट किया जाता है। उसके अलावा यदि हम बात करें कि pulmonary function test के क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, तो इसके ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, बट कुछ लोगों में हो सकता है परीक्षण के दौरान उनको चक्कर आने की समस्या है, या फिर सांस की कमी महसूस होना, उसके अलावा खांसी वगैरह की समस्या हो सकती है। कुछ लोगों में जो अस्थमा वाले लोग हैं उनको आ, हो सकता है कि प्रॉब्लम और बढ़ सकती है। यदि हम बात करें pulmonary function test कैसे किया जाता है, तो pulmonary function test के लिए आप रेडियो इमेजिंग सेंटर में जैसे जाएंगे आपको एक चेयर पे बैठने को किया कहा जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि आप क्लिप के ज़रिए आपकी नाक को बंद कर दिया जाएगा तथा आपकी मशीन जो एक होगी वो आपके मुंह में लगा दी जाएगी। मशीन अलग-अलग प्रकार की होती हैं। आ, उसके बाद क्या कहा जाएगा, उसके बाद डॉक्टर स्पायरोमीटर जो आप लगाते हैं, आ, उसके बाद आपको सांस लेने को बोला जाएगा कि सांस अंदर और बाहर लें। कुछ लोगों में हो सकता है कि वायु मार्ग को खोलने वाली दवा भी इनहेल कर दी जा सकती है। इससे पता चलेगा कुछ मिनटों में ही कि आपका जो जो फंक्शन टेस्ट के जरिए पता चलेगा कि उसकी नॉर्मल रेंज कितनी आपको आ रही है, उसी हिसाब से बताया जाएगा कि आपकी जो प्रॉब्लम है आपको या नहीं है।
यदि हम बात करें pulmonary function test के साथ साथ और और कौन कौन से टेस्ट आपके करवाए जा सकते हैं, तो उसके लिए आप जैसे छाती का एक्सरे है या फिर सीटी स्कैन है, एमआरआई, इनकी भी ज़रूरत पड़ सकती है और कुछ कंडीशन में अल्ट्रासाउंड की भी ज़रूरत पड़ सकती है। साथ साथ में ब्लड टेस्ट जैसे कि सीबीसी, ईएसआर वगैरह टेस्टों की ज़रूरत भी पड़ सकती है। यदि हम बात करें pulmonary function test की कीमत कितनी होती है, तो इसकी जो कीमत होती है लगभग तीन सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये के बीच में होती है। ये डिपेंड करता है कौन से हॉस्पिटल में ये टेस्ट करवा रहे हैं। सो, उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this thank you very much for watching Healths Rainbow.